Very very good evening to all of you dear student. आज हम मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी में मोड का टॉपिक कवर करेंगे। तो आइए सबसे पहले समझते हैं कि मोड क्या है। देखिएगा, कई बार मान एक एग्जांपल लेते हैं। जैसे मान लीजिए कि आपको एक फर्म स्टार्ट करनी है और आप ये आपने डिसाइड करा है कि आप शूज आप जो हैं वो मैन्युफैक्चरिंग करेंगे। अब आप शूज के मैन्युफैक्चरिंग के लिए सोच रहे हैं, आपके पास में बजट लिमिटेड है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अब शूज के साइज तो बहुत डिफरेंट डिफरेंट होते हैं, वो छह महीने के बच्चे से लेकर के और बीस बाईस साल तक के लोगों का साइज अपना डिफरेंट डिफरेंट रहता है। तो अब आपके मन में ये एक कंफ्यूजन है कि यार मेरा बजट लिमिटेड है, मैं हर टाइप के लोगों के लिए, कैटेगरी के लिए मैं शूज जो है मैन्युफैक्चरिंग नहीं कर सकता हूं। कोई पर्टिकुलर, हेलो, आवाज आ रही है बच्चों? Very very good evening to all of you. तो डियर स्टूडेंट, आज की क्लासेस में मेजरमेंट ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी का मोड के टॉपिक को कवर करेंगे। तो आइए सबसे पहले हम समझते हैं कि मोड क्या है और क्यों है। एक एग्जांपल से इस चीज को हम क्लियर करते हैं। मान लीजिए कि आप शूज की मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, एक यूनिट आप स्टैब्लिश कर रहे हैं जिसमें आप शूज की मैन्युफैक्चरिंग करेंगे। अब आपके पास में कैपिटल लिमिटेड है, तो अब आपके पास में ऑप्शंस हैं कि आप सिक्स मंथ से लेकर करके आप 18, 20, 22 इयर्स तक के आप जो है पर्सन का शूज प्रोड्यूस कर सकते हैं। सबका साइज अपना डिफरेंट डिफरेंट है। तो बट आपके पास में बजट आपका लिमिटेड है और आप हर साइज के शूज प्रोड्यूस नहीं कर सकते हैं। तो अब आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि किस पर्टिकुलर साइज के शूज आप प्रोड्यूस करेंगे। Obviously as a manufacturer, as a firm होने के नाते आप ये सोचेंगे कि भैया मुझे मैक्सिमम प्रॉफिट हो, मेरी सेल ज्यादा हो। तो सेल ज्यादा हो ये चीज पे डिपेंड करेगा कि कौन सा नंबर का जो शूज है वो सबसे ज्यादा डिमांड में है, क्योंकि कुछ एक पर्टिकुलर साइज होता है जो कि ज्यादातर लोगों के पास में है, और कुछ ऐसे पर्टिकुलर साइज भी होते हैं जो बहुत रेयर होते हैं लोगों के पास में। तो ऐसे पर्टिकुलर साइज जो कि बहुत रेयर है लोगों के पास में पैरों के, उसको तो हम जब हमारा फर्म एस्टेब्लिश हो जाएगा हम तब भी उसमें जा सकते हैं। लेकिन अभी हम एस्टेब्लिशमेंट में हैं तो अभी हम देखेंगे डिमांड ज्यादा किस साइज की है, उसी के अकॉर्डिंग हम जो है उसकी सप्लाई करेंगे और सेल्स ज्यादा होगा, प्रॉफिट ज्यादा होगा, फिर हम सस्टेन कर पाएंगे इजिली और फिर हम मोर प्रॉफिट अर्न कर पाएंगे। तो आपने आइडिया लगाया और आपको बाद में अपने कंक्लूजन करा कि एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पांच नंबर, छह नंबर, सात नंबर, आठ नंबर, नौ नंबर, दस नंबर, डिफरेंट डिफरेंट साइज के शूज है। आपने पता लगाया अपने सर्वे में कि आठ नंबर जो है ये डेटा है, ये सबसे ज्यादा लोगों के जो है साइज होते हैं। तो आपने डिसाइड करा कि अगर मेरा उसमें बजट लिमिटेड है और कैपिटल लिमिटेड है मेरे पास में, तो इससे मुझे एट नंबर का शूज है, मुझे वो प्रोड्यूस करना चाहिए पहले, फिर धीरे धीरे करके हम अपने बिजनेस को एक्सपेंड करेंगे। तो आपने एट नंबर का आपने शूज प्रोड्यूस करा और इस तरीके से अपने फर्म को आपने स्टैब्लिश करा और आपका जो प्रॉफिट अर्न करने का मोटिव था वो भी फुलफिल हुआ। तो ये जो सबसे ज्यादा रिपीट हुआ है कोई डेटा, वो कौन सा डेटा रिपीट हुआ है सर्वे में? आठ नंबर का शूज। तो ये आठ ही, इसी को हम मोड कहते हैं कि कौन सा डेटा सबसे ज्यादा बार रिपीट हुआ है या किस डेटा की फ्रीक्वेंसी हाई है, उसको हम क्या बोलेंगे, मोड कहेंगे कि मोस्ट पॉपुलर डेटा कौन सा है। अब ये भी हम different different kinds of series के अंदर इसकी स्टडी करेंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसको individual series में स्टडी करेंगे इसकी हम। तो individual series हमारे पास में आपके सामने स्क्रीन पर है। तो सबसे पहले आप देखेंगे इसके अंदर आप मोड निकालेंगे तो आपके पास में थ्री कितनी बार है, फ्रीक्वेंसी अगर आप देखते हैं, देखिए बच्चे फ्रीक्वेंसी अगर आप देखते हैं ये डेटा एक्स, ये फ्रीक्वेंसी है, दिख रहा है बच्चे? विजिबिलिटी रेड कलर से तो नहीं आएगी, इस पे ब्लैक की आएगी। तो थ्री आपके पास में कितनी बार है, एक बार है, ठीक है बच्चे ये। और फोर कितनी टाइम्स आपके पास है, टू टाइम्स है। और फाइव आपके पास में अगर डेटा अगर आप लिखते हैं अपना, पहले सब फर्स्ट ऑफ ऑल आप अपना एक्स लिखें, तो एक तो आपके पास में थ्री है और एक फोर है, फोर है, और उसके बाद आपके पास में डेटा में फाइव है, देन सिक्स है एंड सेवन है एंड नाइन है। ये डेटा है। इसकी फ्रीक्वेंसी अगर आप देखेंगे तो फ्रीक्वेंसी थ्री कितनी बार है, एक बार, और फोर कितनी बार है, टू टाइम्स, एंड फाइव कितनी टाइम्स है, फाइव आपका वन टाइम्स है, एंड सिक्स कितने टाइम्स है, वन टाइम्स है, सेवन कितने टाइम्स है, थ्री टाइम्स, एंड नाइन कितने टाइम्स है, वन टाइम्स। तो हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी किसकी है, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी आपके सेवन की है। तो यहाँ पर आपका आंसर जो मोड का होगा कि आपका जो मोड है वो बेसिकली क्या है, सेवन है। यही आपका इसमें फाइनल आंसर है। क्लियर है बच्चे?
अब हम डिस्क्रीट सीरीज में आते हैं, तो डिस्क्रीट सीरीज में भी एक हमारे पास में दो मेथड होते हैं, ठीक है, एक इंस्पेक्शन मेथड और एक ग्रुपिंग मेथड। इंस्पेक्शन मेथड का मतलब क्या होता है, चुपचाप से अपने हैंड फोल्ड करो और कुछ भी आपको करना नहीं है, बस आप इंस्पेक्शन करो, आप बस ऑब्जर्व करो, देखो और अपना आंसर बता दो। फॉर एग्जाम्पल कि ऐसा कौन सा डेटा है, एक्स डेटा को रिप्रेजेंट कर रहा है और वाई वो डेटा कितनी बार है, कितने टाइम से, कितना पॉपुलर है, नंबर ऑफ फ्रीक्वेंसी को आपका वाई यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहा है। फिर ये एफ होना चाहिए तो वाई गलती से आ गया है, बट आप इसको एफ कंसिडर करें। तो आप देखेंगे कौन सा डेटा सबसे ज्यादा बार आपका रिपीट हो रहा है, तो आपके पास में आपको दिख रहा है कि आपकी हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी थ्री की है, तो थ्री आपका क्या है, मोड है, थ्री आपका मोड है। इसको कहते हैं इंस्पेक्शन मेथड। और एक बच्चे हमारा होता है ग्रुपिंग मेथड। ग्रुपिंग मेथड में बेसिकली क्या होता है कि आप इसके ग्रुपिंग करेंगे। ग्रुपिंग कैसे करेंगे इन सेंस वो देख लेते हैं, इसको सीख लेंगे, बार बार फिर ये चीजें रिपीट होंगी। ग्रुपिंग मेथड में आपके टोटल सिक्स कॉलम होंगे। एक तो ऑलरेडी फ्रीक्वेंसी एक कॉलम है, एक कॉलम आपके पास में होगा column number two, two three four six, six column है आपके। अब हम ग्रुपिंग मेथड सीख रहे हैं। इंस्पेक्शन मेथड तो खैर आपके एग्जाम से कोई लेन देना इसका है नहीं, वो मेंशन भी करेगा ग्रुपिंग मेथड, मेंशन ना भी करे तब भी आप ग्रुपिंग मेथड से ही करेंगे क्योंकि आपको मार्क्स उसी के मिलेंगे। ग्रुपिंग मेथड क्या है वो चीजें मैं आपको क्लियर कर रहा हूं। कुछ इस तरीके से आपके पास में टोटल सिक्स कॉलम होंगे, ठीक है बच्चे। अब सिक्स कॉलम में एक तो फ्रीक्वेंसी अपने आप में फर्स्ट कॉलम है, second column, third, four, fifth, six, छह कॉलम होंगे टोटल, ठीक है ना। उसको रहने दीजिए लास्ट वाले को। अब इसमें फर्स्ट कॉलम तो फ्रीक्वेंसी है, अब सेकंड कॉलम है ना, तो बच्चे सेकंड कॉलम क्या रहेगा, कॉलम नंबर सेकंड। तो देखिए यहाँ पे दो आ रहा है ना सेकंड कॉलम में, तो दो दो फ्रीक्वेंसी को ऐड करके लिखेंगे आप। और दो दो फ्रीक्वेंसी को कैसे ऐड करके आप लिखेंगे उसको देखिए आप। आप दो दो फ्रीक्वेंसी को, मैं कलर चेक कर लूं पहले, ये चल रहा है सही, हम्म, तो दो दो कॉलम को आप ऐड करेंगे। दो कॉलम मतलब ये देख रहे हैं, ये दो कॉलम किसका, फ्रीक्वेंसी का, डेटा कोई लेने देना नहीं इस पे। इसके लिए आप क्या लिखेंगे, फाइव। क्लियर है बच्चे? ये अब ये दो इससे related, fresh two frequency nineteen, fresh two frequency five, इसके साथ में कोई दो नहीं मिला ना, इसको छोड़ दो यहीं पर। तो आप दो दो, आप कितने कॉलम, कॉलम नंबर सेकंड पे आ गए हैं, और सेकंड तो दो, तो दो दो फ्रीक्वेंसी को लेंगे और इस तरीके से आपके दो कॉलम ड्रॉ होंगे। एक तो हो गया दो दो के दो है ना, तो दो कॉलम बनेंगे, एक तो बन चुका, एक और बनेगा। बस ऊपर वाले को ड्रॉप कर देना फर्स्ट को, अब सेकंड से इससे ये करना आप, तो sixteen fresh to nine four. Clear है बच्चे? डन। तो दो दो फ्रीक्वेंसी को लेके बनेगा, दो कॉलम बनाएगा, ठीक है। अब तीन वाले के आ जाते हैं, तीन तीन के, तो तीन वाला हमारा कैसे बनेगा, वो तीन फ्रीक्वेंसी को लेगा और तीन कॉलम बनाएगा। कैसे देख लेते हैं स्टार्टिंग से, ये तीन तो सोलह और ये सत्रह, यहाँ पे नौ और तीन बारह, नीचे इसका साथ तो तीन है ही नहीं। अब ये एक स्किप कर दो, ठीक है बच्चे, एक स्किप कर दो और कुछ इस तरीके से, तो आपके पास में सोलह और सात तेईस, ट्वेंटी थ्री, यहां से तीन कॉलम आपका आ जाएगा, फाइव और एक सिक्स, तो तीन बनेंगे ना। क्लियर है बच्चे? One two three four five six, हमने कुछ गड़बड़ तो नहीं कर दिया, तीन तीन वाले तीन, हाँ ठीक है, दो हो चुके, एक और आना है। ये हो गया ना, एक ये छोड़ दिया, एक ये छोड़ दिया, पहले फर्स्ट स्टार्टिंग से लिया, फिर एक स्किप करके लिया, फिर इसको भी स्किप कर देंगे, दिस वन तीन का, तो क्या आएगा बारह सात उन्नीस सौ दो इक्कीस, और इसके नीचे कुछ है तीन नहीं बन पा रहा है। तो बस ग्रुपिंग मेथड में अब आपने क्या करना है, अपने आप डेटा को लिखेंगे। तो डेटा कुछ इस तरीके से लिखें आप, आपके पास में क्या है, एक्स है, और एक्स आपका कितनी बार है, इस कलर पे ना कोई कलर नहीं बैठ पा रहा है, ये नहीं बैठेगा, ये भी नहीं आएगा, कोई कलर लेना पड़ेगा हमें। हम्म। चलिए अब हमारे पास में एक्स है, ठीक है बच्चे, हम्म एक्स है हमारे पास में, और एक्स डेटा क्या क्या हमारे पास है, one two three four five six seven. तो एक्स में one two three four five six and seven, और एक हमारे पास में कॉलम है, first second third four fifth six. Clear है बच्चे? अब फर्स्ट कॉलम में आप देखेंगे तो आपके पास में हाईएस्ट क्या है, कुछ इस तरीके से आप ले लें यहां पर। हाँ जी देखिए जरा, तो फर्स्ट कॉलम में हमारे पास में क्या है, फर्स्ट कॉलम में हाईएस्ट क्या है, ट्वेल्व, एंड फर्स्ट कॉलम में हाईएस्ट क्या हमारे पास में ट्वेल्व, ट्वेल्व का डेटा क्या है थ्री, तो फर्स्ट में थ्री के आगे मार्क कर दीजिए। एंड सेकंड कॉलम में अगर आप देखेंगे तो हमारे पास में हाईएस्ट क्या है सेकंड कॉलम में नाइनटीन, नाइनटीन किस डेटा के आगे, थ्री और फोर के आगे हैं, तो थ्री एंड फोर के आगे मार्क करेंगे। और थर्ड कॉलम में हाईएस्ट क्या है सिक्सटीन, सिक्सटीन किसके आगे है, टू टू थ्री के आगे है, तो टू टू थ्री के आगे है। और फोर्थ कॉलम में हाईएस्ट सेवनटीन है जो कि वन टू थ्री में है, फोर्थ में वन टू थ्री में है। और इसी तरीके से फिफ्थ कॉलम में अगर आप हाईएस्ट देखेंगे ट्वेंटी थ्री है जो कि टू टू फोर में है, टू टू फोर में है। और उसके बाद अगर आप देखते हैं तो आपके पास में सिक्स कॉलम में ट्वेंटी वन एक ही बन पाया आपका, वो भी थ्री टू फाइव, सिक्स में थ्री टू फाइव। अब अगर आप टोटल देखते हैं टोटल, तो इसमें क्या है एक, इसमें तीन है, इसमें एक दो तीन चार पाँच छः है, और इसमें तीन है, और इसमें एक है। तो हाईएस्ट किसके पास में है, हाईएस्ट थ्री के पास में है। तो जो आपके पास में हाईएस्ट है, जो आपके पास में हाईएस्ट है वही आपका क्या हो गया, मोड हो गया। तो इस केस में आपका मोड का आंसर, आपका मोड क्या होगा, आपका मोड जो है बच्चे वो थ्री है, यही आपका फाइनल आंसर है।
क्लियर है बच्चे, समझ गए? तो उम्मीद करता हूं मैं कि आपको चीजें समझ में आ रही होंगी। जैसे आप, आपके पास में ये केस है, हाइट इन इंचेस, तो यहां पर आप देखेंगे, यहां पर भी ये क्वेश्चन आपके लिए है, मेथड ऑफ ग्रुपिंग मेथड, वो इंस्पेक्शन मेथड था पर मैंने उसमें ग्रुपिंग मेथड ही बता दिया। तो ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ता हूं कि आप ग्रुपिंग मेथड से मोड कैसे कैलकुलेट करेंगे।